श्री रादे राधे आपका स्वागत है सादमा और जीवन रहसे में मैं सनीहल आपका स्वागत करती हूँ और आज मैं आपको हनुमान कता सुनाने जा रही हूँ तो एक बार की बात है हनुमान जी पर शनी महाराज की दशा पड़ी थी तो हनुमान जी के पास जाकर शनी महाराज कहते हैं कि आप पर हमारी दशा पड़ी है और साड़े साथ साल आप पर बहुत दुखाएंगे और ये सब सुनकर हनुमान जी कहते हैं कोई बात नहीं मैं तो अपना भजन करूँगा और मुझे इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता तो उसके बाद शनी महाराज उनके सर पर जाके बैठ गए और फिर हनुमान जी को भजन करते टाइम सर में बहुत तेज दर्द हुआ क्योंकि शनी देव उनके सर पर बैठे थे और साड़े साथी में यही होता है कि पहले ढ़ाई साल इंसान कोई भी निर्ड़न नहीं ले पाता उसे सर दर्द ऐसी बिमारिया होती है फिर आने वाले ढ़ाई साल उसे पैरों से रिलेटेर याने वह कोई भी सही काम नहीं कर प तो ऐसा ही होता है तो जब हनुमान जी को सर पर दर्द हुआ तो उन्होंने क्या किया बढ़ा सा परवत अपने सर पर रख लिया फिर उसके बाद शनी देव गए उन्हें बहुत पीड़ा हुई और हनुमान जी जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम कहते हुए भजन करने लगे साती साथ उन्होंने परिक्रमा किया और नृत्य करने लगे बजन में कीर्टन में नृत्य करते करते वो इतने लीन हो गये कि उन्हें पूरा दिन हो गया फिर उसके बाद जब जब उनका पूरा बजन कीर्टन सब समाप्त हो गया उसके बाद उन्होंने देखा कि शनी माराज तो गायव है वो तो है इनी सर पे फिर उन्होंने पूछा शनी जी शनी जी आप कहां है फिर उसके बाद शनी देव पूच पर पहुँच गए थे और वो कहते हैं कि मैं यहां हूँ आपने इतनी तेज परिक्रमा लगाया इतनी तेज आपने भजन कीर्टन के इतना तेज नित्त किया कि मैं पूच पर आगया फिर उसके बाद हनुमान जी ने सरसो तेल दिया शनी देव को कि आप आपके घाव पर यह जहां भी आपको पीड़ा हो रही है आप लगा सकते हैं तो इसलिए हम शनी देव पर सरसो का तेल चड़ाते हैं ताकि वो यह याद दलाता रहे कि हम हरी भक्त हैं और हरी भक्त पर कभी शनी की दशा नहीं पड़ती है इसलिए आप हरी नाम जपिये संकिर्टन कीजिए और ऐसे ही श्री कृष्ण को याद करके उनकी चेतना मढ़ाईए हरे कृष्णा